उत्तर प्रदेश के रायबरेली से एक चौंका देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ पर एक पत्नी ने अपने पति के साथ जो कुछ भी किया उसे सुनकर पुलिस भी हैरान है। पुलिस के पास भी इस तरह के मामले हर रोज नहीं आते हैं। हैरानी इस बात की है कि इस महिला को डर भी नहीं है और इस महिला ने जो कुछ किया वो किसी फिल्म से कम नहीं। इस महिला का नाम अन्नू है, इसका पति अतुल है जो एक हलवाई का काम करता है और इस महिला के दो बच्चे हैं। पति जब भी शादियों में खाना बनाने जाता तो हमेशा दारू पीकर ही लौटता और शराब का आदी था और शराब पीने के कारण अक्सर पति पत्नी के बीच झगड़े हुआ करते थे। हर रोज की तरह उस रात भी पति शराब पीकर ही घर लौटा, जिसके बाद पति पत्नी के बीच झगड़ा हुआ। पत्नी को झगड़े के बीच इतना गुस्सा आया कि उसने पति के सिर पर पत्थर दे मारा, जिसके बाद पति बेहोश हो गया। बेहोशी की हालत में पत्नी पति को हॉस्पिटल नहीं ले गई, बल्कि पति का गला दबाकर उसकी हत्या कर दी। और इसके बाद इस हत्या को छुपाने के लिए जो कुछ अनु ने किया वो शॉकिंग था। हत्या करने के बाद पत्नी आराम से पति की बॉडी के पास ही सो गई। सुबह जब पत्नी उठी और बच्चे भी जागे और कहा कि पापा नहीं उठ रहे हैं, तो अनु ने अपने बच्चों को कहा कि पापा को जगाना मत, अगर जग गए तो फिर से मारेंगे, पापा सो रहे हैं, पापा को सोने दो। और इसके बाद अनु बच्चों को स्कूल भेजकर खुद भी अपने ब्यूटी पार्लर चली गई। घर में पति की लाश यूं ही पड़ी रही। शाम को फिर अनु घर लौटी और बच्चों को खाना खिलाया। खाना खिलाकर बच्चों को सुला दिया और खुद भी सो गई। इसके बाद देर रात जब पूरे गांव में सन्नाटा हुआ, सभी लोग सो रहे थे, तब अनु ने पति की बॉडी को ठिकाने लगाने का प्लान बनाया। उसने पति की बॉडी को घसीटते हुए घर के बाहर लिया और गेट के बाहर पति की बॉडी को फेंक कर गेट बंद करके खुद अंदर सो गई। सुबह उठते ही अनु ने गेट खोला और जोर-जोर से पति की बॉडी को देखकर चिल्लाने लगी कि मेरे पति गिर गए, इन्हें ये क्या हुआ। ये भी कहती रही रोती रोती कि मेरा पति शराब पीकर आया और गिरकर मर गया। यहाँ तक अनु का प्लान बिल्कुल सही चल रहा था, लेकिन प्लान में गड़बड़ तब हो गई जब पति की बॉडी का पोस्टमार्टम करवाया गया और पोस्टमार्टम में ये बात सामने आई कि पति की मौत गिरने से नहीं हुई है, दम घुटने के कारण हुई है। और इसके बाद ही जब पुलिस ने अनु से सख्ती से पूछताछ की तो अनु ने सब कुछ बता दिया। पुलिस ने अनु को अरेस्ट कर लिया है और अब मामले की छानबीन पुलिस कर रही है।